नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. नागरिकता संशोधन विधेयक को लेकर के देश भर में जो जन आंदोलन खड़ा हुआ है, पूरे देश भर में लोग जो सड़कों पर उतरे हैं, इस आंदोलन को नाम दिया गया है हम भारत के लोग। हम भारत के लोग नाम लिया गया है संविधान की प्रस्तावना से। संविधान का पहला शब्द जो शुरू होता है वो शुरू होता है we the people of India, यानी हम भारत के लोग। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर इस संविधान सभा में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। ये संविधान की प्रस्तावना है जहां से भारत का संविधान शुरू होता है और ये समर्पित है भारत के नागरिकों को। शुरुआत ही होती है भारत के नागरिकों के अधिकारों और उनकी बातों से, उनके कर्तव्यों से। ये संविधान समर्पित है भारत के नागरिकों को। ये संविधान बनाया गया है भारत के नागरिकों के लिए और जो आंदोलन खड़ा हुआ उसका नाम दिया गया हम भारत के लोग। लेकिन जिस तरीके से इस आंदोलन के जरिए हिंसा की जो तस्वीरें आई हैं जगह-जगह से, वो क्या ये कहने के लिए काफ़ी हैं कि हम भारत के लोग इसी संविधान को मानते हैं? क्या हमारा संविधान इस तरीके की हिंसा को बढ़ावा देने की बात करता है? क्या हम भारत के लोग, भारत के संविधान की जो प्रस्तावना कहती है वो ये कहती है कि जिस तरीके से आपने Lucknow में हिंसा की, जिस तरीके से Ahmedabad में हुआ, जिस तरीके से police पर पथराव हुए, जिस तरीके से थानों को जलाया गया, जिस तरीके से कोर्ट के बाहर police की गाड़ियों में आग लगा दी गई, जिस तरीके से जगह-जगह आंदोलन खड़े करके और उसको उग्र रूप दिया गया है, हिंसात्मक रूप दिया गया है, police के साथ झड़पें हुई हैं और police को आंसू गैस और गोलियां तक चलानी पड़ी हैं। क्या नागरिकों का ये आंदोलन नागरिकों के लिए जो हो रहा है, हम भारत के लोग, वो यही कहता है? आपको बता दें कि देश में हालात इस वक्त इस कदर बिगड़े हुए हैं कि Lucknow में लगभग 150 लोगों को हिरासत में लिया जा चुका है। कल हुई हिंसा में और जो आगजनी हुई उसमें police को गोली चलानी पड़ी और 3 लोगों की मौत हुई है।
मैंगलुरु में police को गोली चलानी पड़ी। मैंगलुरु में आंदोलन इतना उग्र और हिंसात्मक हो गया कि उसको काबू में करने के लिए police को गोली चलानी पड़ी और उसमें तीन लोगों की मौत हुई। Lucknow में एक की मौत हुई है। Ahmedabad में जिस तरीके से police के ऊपर लोगों ने हल्ला बोल दिया था, हमला बोल दिया था और police वालों के ऊपर पथराव किए, उनको पकड़ के जिस तरीके से पीटा, वो क्या यही कहता है कि आइए इस Gujrat में? Lucknow में जो हुआ, क्या वो ये कहता है कि वो वही Lucknow तहजीब है? सोचिए, क्योंकि हमारा संविधान जिसकी लड़ाई हम लड़ रहे हैं और जिसको बचाने की बात कहते हुए आंदोलन कर रहे हैं, सड़कों पर उतरते हैं, सड़कों पर उतरे हुए हैं, वो हिंसा की बात नहीं करता है। वो नागरिकों के अधिकारों की बात करता है, उनके कर्तव्यों की बात करता है। और आप अगर उसी संविधान की रक्षा की बात का और रक्षा का हवाला देकर अगर सड़कों पर उतरे हैं तो हिंसा कतई जायज़ नहीं है। इसलिए संविधान को एक बार पढ़िए और समझिए कि क्या कहता है आपका ये संविधान। दूसरी बात, नागरिकता संशोधन विधेयक जिसको लेकर के तरह तरह की बातें और अफवाहें फैला करके लोगों को गुमराह किया गया है और जिसकी वजह से वो इस आंदोलन का हिस्सा बन रहे हैं, सबसे पहले उन्हें बताइए कि आखिर ये एक्ट कहता क्या है, किसके लिए है और इस एक्ट के जरिए क्या बातें की जा रही हैं। क्या ये वाकई मुसलमानों के खिलाफ है? जो देश भर में अलग-अलग जगहों पर मुसलमान, खास करके जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं, वो आंदोलन कर रहे हैं और PROTEST कर रहे हैं और इस तरीके की हिंसा की वारदातें सामने आ रही हैं। UP में लगभग बारह सोलह जिलों में इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। ऐसा लग रहा है जैसे कि इंटरनेट के जरिए एक, एक ये अफवाहें ज़्यादा फैलाई जा रही हैं। तो एक बार हम फिर भारत के उसी संविधान की प्रस्तावना का हवाला देते हुए आपसे अपील करते हैं कि आपके लिए जो कर्तव्य और जो आपके अधिकार निर्धारित किए गए हैं उनको देखिए, समझिए और उसके अनुसार कर्म करिए। ये ना हो कि इस आंदोलन के जरिए कुछ ऐसे उग्रवादी तत्वों को बहाना मिल जाए इस देश का माहौल खराब करने के लिए। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।